इस वर्ष कार्तिक पूरिमा 27 नमंबर को मनाई जाएगी पौराणिक मानेताओं और हिंदु धर्म गरंतों के अनुसार इस दिन सत्य नरायन भगवान की पूजा पूरिमा व्रत और पवित्र नदियों का इसनान और दान बेहद शुब माना जाता है कथा वाचक देवेंद्र आचारे बताते हैं कि कार्तिक की पूरिमा का विशेश महत्त होता है इस दिन इसनान पूरिमा भी इसे कहते हैं इस दिन दान करने से सो गुना फल की प्राप्ती होती है आचारे बताते हैं कि पद्म पूराण के अनुसार भगवान विश्नो मत्स अवतार में पवित्र नदियों और जल इस्त्रोतों में वास करते हैं इसलिए ऐसी मानिता है कि इस दिन नदी में इसनान करने से बैकुन्ड की प्राप्ती होती है इस दिन गंगा नदी में इसना लागर का बांध है नहरों के माध्यम से जिले के छोटी छोटी नदिओं में भी सोन नदी का पानी छोड़ा जाता है तो नदी गंगा नदी की मुख्य सहायक नदी इसलिए इस नदी को बहुत्र माना जाता है इसनान दान पूरिमा के दिन भारी संख्या में स्रध्धालू इस पवित्र नदी में इसनान करते हैं और विधी विधान के साथ पूजा अर्चना कर दान पुन्ने का काम करते हैं रीवा में कई पवित्र नदियां बहती हैं, सोन नदी भी इसमें से एक है, कई पवित्र घाट भी यहां हैं, जिसमें राज घाट, देवी घाट, पटपरा घाट, हन्मुना घाट, पंचमठा घाट शामिल है, धार्मिक दृष्टी से पंचमठा घाट बहुत मशुहूर है, यहां पवित्र नदी के तट के किनारे भगवान शिव का विसाल मंदिर है, इसके बाद हन्मान घाट का भी एतिहासिक महत्व है, हन्मान घाट और राज घाट के बीच में नदियों का संगम है, इतिहासकार अस्द खान बताते हैं, यह संगम बिछिया और सोन नदी से मिलक बना है, यह दोनों नदिया मिलकर बीहर नदी का निर्माड करती है, यही वज़े है कि यह नदिया बेहत पवित्र मानी जाती है, नर्मदा नदी मधिप्रदेश के विंध छेत्र के अनूपूर चिले के अमरकंटक पठार से उत्पन्न हुई है, यह विंध परवत्माला व और दक्षिड भारत के बीच पारामपरिक सीमा के रूप में कारे करती है, रिवा रेवा का अपभरंस है, रेवा नर्मदा नदी का पाउराडिक नाम भी है, यही वज़े है कि विंध के सबसे बड़े शहर का नाम रिवा पड़ा है, विंध यांचल परवत्स्रेडी की ग अजधानी रही है, आज भी यह शहर नर्मदा नदी के पाउराडिक नाम रिवा से ही जानी चाती है, अशनान दान पूर्मा तो हर महीने में पड़ती है, पर विशेष तक काति का महीना पड़ा पवित्त ही माना गया, भगवान विश्णो का जो है, महीना है, मार्शे, अस अशनान दान पूर्मा जो है, 27 तारीक हो है, और उस दिन देखिए, विश्ण पंचक से निवत्ती भी होती है, भगवान जो महाबात के द्वाता, विश्मक जीते, विश्ण पंचक होता है, उससे निवत्ती होती है, अशनान दान के पूर्मा में, पूर्मा में विशेष क अश्णान करने करके दान करना चाहिए, जो सबक्रापते कर सब्रकिरत की प्रापती होगा। यह संभुत अगर आप वहां नहीं जा सकते हैं। तो आप अपने घर में ही गंगा जल में डाल कर सकते हैं, इस बेवाद डाल के लगादा